गुड मॉर्निंग बचो आप देख रहे हैं क्लास 10 मैथ और चैप्टर 2 है इसमें पॉलिनोमियल्स और एक्सेसाइज 2.2 के सोल्यूशन आप देख रहे हो तो इस वीडियो में हम क्वेश्चन नमबर 1 का जो हमारे पास 6th पार्ट है उसका सोल्यूशन करेंगे तो इससे पहले बाकी क्वेश्चन के सोल्यूशन हो चुके हैं अगर आपने नहीं किये तो इसी चैनल पे आपको मिल जाएंगे या डिस्क्रिप्शन बोक्स में आपको इसके लिंक मिल जाएंगे तो चलिए सुरू करते हैं क्वेश्चन का सोल्यूशन तो 3x²-x-4 हमारे पा करने हैं फिर उसको वैरिफाई करना है रिलेशनशिप का zeros और coefficients यानि हमने इसको वैरिफाई भी करना है पहले इसको की value निकालनी है x की तो उसके लिए हम क्या करेंगे factorization method से हम करेंगे जो middle term है इसको हम two terms में split करेंगे ठीक है तो split कैसे करेंगे तो उसके लिए हम क्या करेंगे हमें two terms सोचनी पड़ेंगी कि हमें add करके add करके तो आजाए उनको minus x और अगर हम उनकी product करें या multiply करें तो उनको आजाए minus 12 x square ठीक है यानि addition उनकी minus x आने चाहिए और product या multiplication उनकी minus 12 x square आने चाहिए तो हमें two terms सोचनी पड़ेंगी तो उसके लिए हमने सोच ली है आप भी सोचिए तो मैंने क्या सोची है देखिए तो मैं सोच लेता हूँ कि minus 4 x एक टर्म है और second term है 3 x ठीक है तो अगर हम इन दोनों को add करेंगे तो हमारे पास minus x आएगा और अगर इन दोनों को multiply करेंगे तो ये minus 12 x square आ जाएगा तो देखिए अब middle term की जगाँ पे हम ये रख देते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा देखिए बच्चो तो हम लिखेंगे 3 x square और minus 4 x और plus 3 x ठीक है तो minus x की जगाँ पे place पे हमने minus 4 x plus 3 x रख दिया और फिर minus 4 ऐसी लिख दिया यानि first term और last term तो हमने ऐसी लिखी बस minus x को change कर दिया जो हमने terms सोची थी उनकी उनसे place कर दिया उसको तो अब हम क्या करेंगे first two terms हैं इन में से common देखेंगे और इन में से common देखेंगे तो इन दोनों में से common x ही दिख रहा है हमें तो हम x common ले लेते हैं इन में से ठीक है तो यहाँ पे x ले लेते हैं और अंदर रह जाएगा 3x 3x minus 4 3x minus 4 रह जाएगा ठीक है बचो और plus अब इन दोनों में से कुछ भी हमें common दिखाई नहीं दे रहा तो हम 1 लिख लेते हैं और अंदर रह जाएगा 3x-4 ठीक है तो 3x-4 हम common ले लेते हैं बाहर क्योंकि दोनों सेम है तो 3x-4 हमने common ले लिया और बाकी x plus 1 ओ रह गया है तो इसको भी लिख लेते हैं x plus 1 ठीक है अब हम क्या करेंगे दोनों factors को 0 के equal रख देते हैं और x की value निकाल लेंगे जिससे number of zeros आ जाएंगे तो हमारे पास आ गया 3x-4 is equal to 0 और second term भी हमने ऐसी लिखनी है x plus 1 is equal to 0 ठीक है तो अब हम minus 4 को दूसरी side ले जाएंगे तो क्या होगा बच्चो 3x is equal to 4 और यहां से x is equal to क्या जाएगा 4 upon 3 ठीक है तो zeros तो यह आगी और second zeros भी देख लेते हैं तो x is equal to क्या जाएगा x is equal to यह दूसरी side जाएके minus 1 हो जाएगा ठीक है बच्चो तो x की zeros आ चुकी है यानि x की two values जो आ चुकी है वो देखिए तो x की two values क्या आ जी है जिसे हम zeros बोलते हैं तो 4 upon 3 है और minus 1 है अब इनको verify भी करना है तो verify करने के लिए हम क्या करते हैं बच्चो तो देखिए verify कैसे करें हम जो यह equation है न इसको जो given equation है उसको standard equation से compare कर लेते हैं यानि हम लिखेंगे a x square plus bx plus c ठीक है अब यहाँ से a की value है x square के साथ जो 3 लगा हूँ है तो वो a है तो इसका मतलब क्या है तो यहाँ से a क्या जाएगा यह 3 आ जाएगा और b b की value क्या आएगी देखो बच्चो b की value है x के साथ जो भी लगा हूआ है इस equation में तो यहाँ पर कुछ भी नहीं आपको दिखारी देरा x के सान पर तो यहाँ पर minus 1 है एक तरह से क्या है minus 1 तो यह b minus 1 है अगर कुछ भी ना हो तो अगर minus है तो minus 1 अगर plus है तो plus 1 ठीक है और c is equal to आ जाएगा यह minus 4 c equal to minus 4 आ जाएगा ठीक है तो यह a b c की value आ गी है अब हम sum of zeros निकाल लेंगे sum of 0 तो sum of 0 जो 0 हमने निकाली थी तो उनका sum कर लेते हैं यानि 4 upon 3 minus 1 तो इनको add कर लेते हैं 4 upon 3 और minus 1 है तो इसको निचे भी 1 लिख लेते हैं और इनका LCM ले लेते हैं बचो तो LCM आ जाएगा 3 तो यहाँ पर आ जाएगा देखिए 4 minus यह 3 यहाँ पर multiply हो जाता है तो इसकी value आ जाएगी 1 upon 3 ठीक है तो sum of zeros यह आ गया है अब ऐसे ही हमें इस equation से निकालेंगे sum of zeros तो sum of zeros इस equation को मैं दुबारा से ठीक से लिख लेता हूँ 3 x square ठीक है 3 x square है और minus x है तो minus 1 x लिखा हुए मैंने ताकि b की value हमें पता लग जाए ठीक है तो sum of zeros अब इस equation से भी निकालेंगे sum of zeros तो sum of zeros कैसे निकालेंगे बच्चो तो sum of zeros है क्या होता है minus b upon a value इसका formula होता है यह आपको याद करना है sum of zeros होते है minus b upon a तो minus b का मतलब है यहाँ पे minus 1 है तो एक तो यह minus है और एक b के लिए minus 1 भी है ठीक है upon a की value बच्चो 3 है तो 3 लिख दिया अब यह जो यहाँ पे जब double minus होते हैं तो यह plus हो जाता है बच्चो तो यह one upon 3 आ जाएगा ठीक है अब यह देखो यह भी और यह भी दोनो sum of zeros हैं और दोनों सेम आए हैं तो यह verify हो चुका है sum of zeros तो अब हम product of zeros निकालेंगे product of zeros ठीक है product c t है product of zeros ठीक है product of तो यह आजेगा c upon a होता है बच्चो तो c upon a का मितलब क्या है यहाँ पे यह c है minus 4 upon a जो है यह 3 है ठीक है और product दूसरे टाइप से भी निकाल लेते हैं जो हमारे root आए थे ना तो उनकी भी product हम कर लेते हैं product ठीक क्या जाएगी zeros की product है यह 4 upon 3 multiply 4 upon 3 है यह और इसको multiply करना है minus 1 से minus 1 ठीक है तो क्या आजाएगा बच्चो तो यह आजेगा आपके पास minus 4 upon 3 ठीक है तो आप यह देखिए दोनों सेम आ चुके हैं यह भी और यह भी तो हम लिखेंगे hence verified यानि हमने जो अंसर निकाला है वो verify हो चुका है hence verified ठीक है तो यह question पूरा हो चुका है बच्चो तो इसे कर लेजिए फिर मिलेंगे next video में next question के साथ तब तक के लिए thank you बच्चो जैहिन